सोमुहर को राधानिक पटना के सुतानगन थाना छेत्र में बी एन कॉलेज के छात को अग्यात लोगों के द्वारा पीट-पीट कर हत्या कर दी गई मिर्तक छात की 95 वैसाली प्रखंड के भाजकर पद्रकार अजीत कुमार के पूत्र हर सराज के रुप में हुई है जानकारी मुताबिक हर सराज ला कॉलेज से परिछा दे कर जैसे ही बाहर निकला आठ से दस की संख्या में नाकाप पोश्पदवाशों ने उसके साथ मार पीट कर फरार हो गए वह जख्मी हालत में हर सराज को पी एंचेज भरती कराया गया जहां डॉक्टरों ने मिरित घोसित कर दिया घटना के बाद से पूरे इलाके में हरकंप मचा हुआ है पट्टा सीटी के एस पी बतने बताया कि हर सराज ला कॉलेज में परिछादे ने आया था मास्क पाने लोगों ने उसके साथ मारपीट की जा उसकी मोत हो गई उसका शोव पोश्माटम के लिए भेजा गया है और अपरादियों की धर पकड़ के लिए पुलिस छापे मारी कर रही है घटना घटी जो कले आया है एकजाम दिने इसका फाइनल एर का एकजाम था लोग कॉलेज में सेंटर था एकजाम देके निकला है निकलने के बाद खत्या के नियद से लोगे नकापोस से वहाँ हैं अरदस के संख्या में और यह बुलेट पर जैसीं चारा है उसी मारना सु चुना लड़ने के लिए इक हजाद चुनाव लड़ेंगे जाता को भी किया है पास आउट लड़ा है यहां पुरतिवे कोई नहीं लड़ा है इसलिए हम चुनाव लड़ेंगे हमत्याव हार ज्यागना पत्रगार'' प्रटा है गड़ी वह चुनाम नहीं लगता है हम समझाते हैं तो नानों पैसा लगता ही जाता ही हमें हमें इनत कर रहे हैं सब इसकूल में कॉलेजिन घूम के लगा रहा है से नेटरी व्लेटरी दे दे देगा वोट हमको जांच होनी चाहिए और हत्यारा को सजा मिलना चाहि तो आया है तो वही बाद पून पर बात से नहीं आज नहीं आज कल में घंटा से लड़की थी शात्रा ही फॉन की है तो उसके बाद हम लोग भागे भागे यहां हैं तो देखें ते एक्सपायर कर रहे हैं देखी आज पता चला था यह सुचना मिली थी कि हर्ष राज जो है बियन कोलेज में थर्ड येर के वोकेशनल इंगलिश कोर्स की विध्यारती थे जो अपना एक्जाम देने के लिए सुल्तान गंज लोग कॉलेज जो थाना अंतर के दिस्थित है वहाँ वो एक्जाम देने गए थे वही रुपस्तित कुछ आत्रों ने बताया कि 10-15 की संख्या में जो मास्क पेने वे लड़के वहाँ पे आये थे और लाठी और डंटा से उनको मारना जो है वो शुरूर कर दिये उसके बाद जो इनको हर्ष राज को उनके जो दोस्त थे वहाँ पे उनके द्वारा जब उ उनकी जो है मिर्तिव हो गई है अभी परीजनों से जो है सबसे हम उस्ताच कर रहे और जो जो भी अगरतर कारवाई है हमारी एफसल की टीम जो है वो पौन चुकी है गटने स्तल पे बोक्स स्कुार्ड है वो भी वहाँ पौन चुका है और हमारी जो पिए टेक्निकल टीम ह पूरे घटना करम को जो है अभी इसमें नो संधान किया जा रहा है सबी बिंदों पर और परीजनों से आवेधन प्राप्त करने के पर शाथ जो भी एविडेंस आएंगे उसके अधार पर फिरम कारवाई करेंगे।